दोस्तों, देश के मुख्य न्यायाधीश सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के बारे में शायद ही कोई ऐसा होगा जो ना जानता हो। उन्होंने सीजेआई का पद संभालने के बाद से हर बार कानून से लेकर संविधान की परिभाषा लोगों के सामने रखी है, जो शायद लोग भूलते जा रहे थे। लेकिन इन सभी बातों के अलावा सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ का इतिहास क्या रहा है, ये जानने के लिए भी काफी लोग उत्सुक रहते हैं, काफी लोगों को दिलचस्पी रहती है। अब कैसा लगेगा दोस्तों आपको अगर हम आपसे ये कहें कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ जी जो हर रोज कानून का मतलब समझा रहे हैं, वो असल में कानून में अपना करियर बनाना ही नहीं चाहते थे। अगर आप ये सुनकर हैरान हुए हो तो हैरान होना जरूरी भी है, क्योंकि यही सच है। डीवाई चंद्रचूड़ कानून नहीं तो किस सब्जेक्ट में अपना करियर बनाना चाहते थे, ये आपको इस खबर में हम बताएँगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the Nation. Chief justice of India यानी देश के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ को अब उनके बारे में एक नई और अनोखी जो बात है दोस्तों, कई आपने बातें सुनी होंगी, लेकिन देखिए एक नई और अनोखी जो बात है वो अब सामने आई है, जो कई लोगों को नहीं पता होगी निश्चित तौर पर। डीवाई चंद्रचूड़ साहब कानून में नहीं बल्कि अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स में अपना करियर बनाना चाहते थे। जी हाँ दोस्तों, कानून की फील्ड में आने से पहले सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ अर्थशास्त्र की ही पढ़ाई कर रहे थे और यहाँ तक कि उन्होंने डिग्री भी ली हुई है उसमें। जनसत्ता की खबर कहती है कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज से इकोनॉमिक्स में बीए किया हुआ है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ अपनी क्लास के साथ साथ यूनिवर्सिटी के भी टॉपर रहे हैं, लेकिन वो अपना करियर अर्थशास्त्र में ही बनाना चाहते थे। मगर फिर सवाल ये कि उन्होंने अचानक से लॉ में एडमिशन कैसे ले लिया? तो अचानक से उन्होंने लॉ में एडमिशन क्यों लिया और लॉ में उनकी दिलचस्पी अचानक से कैसे जागी, ये सवाल है। तो इसका जवाब भी देखिए जनसत्ता की इस खबर ने दिया है, जो हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। दरअसल डीवाई चंद्रचूड़ अपनी क्लास में पहले पायदान पर आते थे, यानी टॉपर रहे हैं अपने क्लास के। इसके बाद उन्होंने दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पोस्ट ग्रेजुएशन करने का निर्णय लिया, लेकिन क्योंकि क्लासेस थोड़े समय बाद शुरू होनी थी, थोड़ा बड़ा गैप था क्लासेस होने में जिसमें उन्होंने एडमिशन लिया, तो उस समय सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब खाली नहीं बैठना चाहते थे। उन्होंने क्या सोचा कि डीयू के कैंपस लॉ सेंटर में क्लास अटेंड की जाए और कैंपस लॉ में क्लास जो है अटेंड की जाएगी तो जाहिर सी बात है कि लॉ की क्लास होगी, तो लॉ की क्लास जो है वो अटेंड की जाए। अब डीवाई चंद्रचूड़ ने जब कुछ लेक्चर्स लॉ के अटेंड किए तो कानून में उनकी दिलचस्पी जागी, जिस वजह से वहां टीचर्स जो पढ़ाते थे वो तरीका उन्हें बेहद पसंद आया। ये क्लासेस अटेंड करने के बाद उन्होंने एलएलबी में एडमिशन लेने का मन बना लिया। दोस्तों समझिए इस बात को कि कहाँ वो अर्थशास्त्र में इंटरेस्टेड थे, इकोनॉमिक्स में इंटरेस्ट इंटरेस्टेड थे, उसी में वो अपना करियर बनाना चाहते थे, बाकायदा बीए किया हुआ है इकोनॉमिक्स में उन्होंने। और अचानक से आप समझ सकते हैं कि वो जो बड़ा गैप था वो लॉ में आने का एक नया पायदान बन गया, ये समझा जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने ये बातें एक लेख में खुद लिखकर बताई है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के 100 साल पूरा होने के मौके पर उन्होंने एक लेख लिखा था जिसमें उन्होंने ये सब कुछ बताया जो अभी तक हमने आपको इस खबर में बताया है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने यह भी बताया कि कॉलेज में हिंदी को वैकल्पिक विषय के तौर पर लेने के लिए चुनिंदा छात्रों में सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ भी एक थे। दोस्तों, आपने सुना होगा, जिस वक्त आप कॉलेज में होंगे या आप क्लासेस ले रहे होंगे उस वक्त एक एडिशनल सब्जेक्ट होता है। कोई भी कोई क्या, कोई भी अपने मन मुताबिक एडिशनल सब्जेक्ट जो है वो ले सकता है। वो वैकल्पिक सब्जेक्ट होता है, यानी अतिरिक्त सब्जेक्ट, अतिरिक्त विषय आप बोल सकते हैं उसको। तो उसके तौर पर हिंदी को डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने चुना और कुछ चुनिंदा छात्री ऐसे थे जिन्होंने हिंदी को वैकल्पिक सब्जेक्ट के तौर पर चुना था, जिनमें डीवाई चंद्रचूड़ साहब भी एक थे। उनका ये कहना था कि जब बाद में जब वो इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज बने, इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी उन्होंने जब शुरू की प्रैक्टिस, तो वहां पर उनको उनको वो बेहद मददगार वो साबित हुआ। हिंदी जो उन्होंने वैकल्पिक विषय के तौर पर ली थी वो बेहद मददगार साबित हुई। दिल्ली यूनिवर्सिटी से एलएलबी की, तो उसके बाद वो हार्वर्ड चले गए और वहां से उन्होंने जुडिशियल साइंस में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। जी हाँ, हार्वर्ड से उन्होंने पढ़ाई की है, डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की है। जैसे ही वो वहां से लौटे, उनतीस साल की उम्र में सीनियर एडवोकेट बनकर उन्होंने एक नया रिकॉर्ड बनाया। इलाहाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहने के बाद उन्हें सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के तौर पर चुना गया। यानी ये रहा है सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब का वो इतिहास जिसको जानने में इस वक्त हर कोई दिलचस्पी ले रहा है, क्योंकि आप समझ सकते हैं दोस्तों कि ये जो दौर इस वक्त देश में है, जहां आवाज को उठाना एक बड़ा जुर्म हो गया है, आवाज को उठाना एक बड़ा अपराध माना जा रहा है, ऐसे में न्यायिक व्यवस्था का सख्त होना, न्यायिक व्यवस्था का आप समझ सकते हैं निष्पक्ष तौर पर हर किसी को आईना दिखाना, यह अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब ने इस बात को करके दिखाया है। यही कारण है कि आज उनके लिए गए फैसलों को एक मिसाल के तौर पर देखा जाता है। सोचिए, जब सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब कोई फैसला सुनाते होंगे तो हर पहलू पर उनकी नजर कितनी ज्यादा रहती होगी। जाहिर सी बात है कि कानून में दिलचस्पी होने के बाद जब उन्होंने कुछ सब्जेक्ट्स कानून के पढ़े तो उनको दिलचस्पी आई। सोचिए कि वो एक एक चीज को कितने गौर से समझते होंगे, क्योंकि कानून को बारीकी और दिलचस्पी दोनों के साथ डीवाई चंद्रचूड़ समझाते हैं, अभी भी समझाते हैं। आप किसी कॉन्क्लेव में उनका बयान सुन लीजिए, आप किसी कार्यक्रम में उनका बयान सुन लीजिए, उसमें आपको एक झलक दिखाई देगी।
इसीलिए जब डीवाई चंद्रचूड़ कहते हैं कि लोकतंत्र को बचाए रखना है तो मीडिया को स्वतंत्र होना ज़रूरी है, इससे विश्वास होता है दोस्तों कि वाकई इस देश में लोकतंत्र को बचाने के बारे में सोचा जा रहा है और खुद डीवाई चंद्रचूड़ सोचते हैं। जब वो कहते हैं कि बिल्किस बानो मामले में सुप्रीम कोर्ट की तरफ़ से एक अलग बेंच बनाई जाएगी तो न्यायपालिका पर एक बार फिर भरोसा जाग उठता है और लोग शुक्रिया कहते हैं सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ का। इसीलिए इस देश के सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ रहे या फिर आगे चलकर कोई और सीजेआई रहे, सबके बारे में जानकारी रखना ये हमारी ज़िम्मेदारी होती है दोस्तों, आपकी भी ज़िम्मेदारी है, हमारी ज़िम्मेदारी है आपको उस जानकारी, आप तक वो जो जानकारी पहुंचाना, आपके साथ वो जानकारी साझा करना, इसलिए हम अपनी ज़िम्मेदारी जो है वो निभाते रहेंगे दोस्तों, जिसे हम सभी को समझना होगा। बहरहाल, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।